One litre point zero two M solution of this is mixed with 1 liter 0.02 molar solution of this. Okay, the resulting solution divided into two equal parts of X, parts X and treated with excess AgNO3 solution and BaCl2 solution. देखिए गाइज, इसमें आपको एक कंसेप्ट याद रखना है, ये आगे अभी मैं बाद में बढ़ते हैं, कि जैसे आपको कोई कॉम्प्लेक्स है, नो मैटर व्हाट के अंदर क्या है, ठीक है, अगर बाहर Cl है और आप AgNO3 के साथ रिएक्शन कर रहे हो तो आपका AgCl बनता है। नाउ ये AgCl कितना बनेगा वो डिपेंड करता है Cl, जितना Cl उतना AgCl। सपोज यहाँ Cl2 होता तो यहाँ 2 AgCl, 3 बनता तो 3 AgCl। समझ में आया इतना आपको? ये दूसरा होता है अगेन, अगर ये कुछ भी कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स है आपका, ठीक है, और यहाँ पे आपका सल्फेट आयंस है SO4, और अगेन इसकी आपकी B A A G N O three है, B A C L two के साथ रिएक्शन कर रहे हो, तो अगेन गाइज इसमें भी सेम कंसेप्ट है, बी ए एस ओ फोर बनता है आपका इसमें, ठीक है, बी ए एस ओ फोर। अब ये बी एस ओ फोर है, ये डिपेंड ये किस तरह हो जाएगा, जितना भी एस ओ फोर है यहाँ पे उतने ही नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे ये बन जाएगा। बस ये आपको कंसेप्ट समझना है, जितना ये उतना ये, जितना ये उतना ये, आपको बस ये फंडा याद रखना है। ओके, इतना समझ में आया आपको। अब इन्होंने कहा one litre point zero two M of this, ठीक है, और इसको मिक्स किया दिस, तो सपोज मैं इसको ए मान लेता हूँ, इसको बी। अब देखिए एक बार ये ए प्लस बी को मिक्स कर दिया, ए प्लस बी को मिक्स कर दिया वन लीटर और ये था, तो देखिए पहले अब ए प्लस बी को आप करोगे तो टोटल कितना हो गया इसमें, टू लीटर्स हो गया, और इनके पॉइंट जीरो टू का ए का हो गया and plus point zero two का बी का हो गया। जब मैं इसको एग्जैक्टली डिवाइड कर रहा हूँ, डिवाइड टू इक्वल पार्ट्स, तो देखिए क्या हो जाएगा कि एक एक्स एंड एक एक्स है ना, एक एक्स क्या हो गया, एक लीटर, एग्जैक्ट डिवाइड कर दो इसको, तो वन लीटर सॉल्यूशन, ठीक है, कितना point zero one of A divide कर दिया, ये पॉइंट टू था and point zero two again ये था, तो ये क्या हो गया point zero one of B, A क्या है ये एंड बी ये, ठीक है। सिमिलरली ये वाला हो गया एक्स एक्स सेम ही है, ठीक है। अब इन्होंने इसमें कहा है कि पहले को A G N O three से किया और दूसरे को किया, अब मुझे नंबर ऑफ मोल्स बताने हैं वाई और जेड के क्या इतना हो जाए, ठीक है। अब देखिए मैं डायरेक्ट ए, ए से अगर ए जी बी आर से रिएक्शन करा ए जी एन ओ थ्री, यहाँ ए जी सी एल था, ए जी सी एल हो गया, यहाँ बी आर होता है, ए जी बी आर बन जाएगा। तो पॉइंट जीरो वन मोल ऑफ अगर ये रिएक्ट करता है पूरा, तो बी आर इसमें वन है, तो point zero one, point zero two से कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे पॉइंट जीरो वन है ना, आधा कर दिया, तो इसको पॉइंट जीरो वन से मैंने एम बी आर से रिएक्शन हुई ए जी एन ओ थ्री की, तो point zero one of A G B R बन जाएगा। समझ में आ रहा है गाइज आपको? अगर यहाँ टू होता तो यहाँ पॉइंट जीरो टू ले लेता, थ्री होता तो पॉइंट जीरो थ्री होता, यहाँ पॉइंट जीरो थ्री बन जाता, लेकिन यहाँ बी आर एक है तो पॉइंट जीरो वन हो जाएगा ना, क्योंकि इससे कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे आ गया।
तो यानी point zero one mole of AgBr इसमें बन गया, ठीक है, AgBr, एक तो ये हो गया। अब सिमिलरली जब इससे रिएक्शन हुई तो अगेन इसमें SO4 एक ही है, मल्टीपल नहीं है, तो इसमें भी यहाँ 0.01 था तो 0.01 मोल ऑफ SO4 से रिएक्शन करके क्या बनेगा, 0.01 मोल ऑफ BSO4। तो इसका मतलब क्या हो गया, 0.01 एंड 0.01, तो क्या हो गया, option number two is your correct answer. थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ हो एक बार जरूर इस वीडियो को, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को दोबारा एक बार गाइस गो थ्रू करें, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन था, बस ये समझे कि एक बार आपने डिवाइड कर दिया तो बस आपको इसको कंसीडर करना है, इनको नहीं।